Hi friends, welcome to our youtube channel. Friends, आज की इस नई वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि dakpay upi से किसी के पास पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आज स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं कि आप dakpay upi से किसी के पास आसानी से पेमेंट कैसे भेज सकते हैं। आज हम यूपीआईडी से भी पेमेंट भेजने के लिए बताएंगे, प्लस में बैंक अकाउंट से भी पेमेंट भेजने के लिए बताएंगे और तीसरा कॉन्टैक्ट लिस्ट से भी पेमेंट भेजने के लिए बताएंगे। तो इस वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल का बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको dakpay upi को ओपन कर लेना है। यदि आपने dakpay upi में अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूं, जिसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे दिया हूं, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद आप इस वीडियो को देखकर कहीं पर भी आप पेमेंट भेज सकते हैं। अपना dakpay upi को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको पास, यहाँ पे पासकोड एंटर कर दिए। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका प्रोफाइल दिख जाएगा और यहाँ पे आपका यूपीआईडी दिख जाएगा, आपका जो मोबाइल नंबर रहेगा और प्लस में at the rate post bank और डिफ़ॉल्ट अकाउंट, जो बैंक आप इस dakpay upi में रजिस्टर करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, वो बैंक अकाउंट का फोर डिजिट का नंबर भी आपका यहाँ पे शो होगा। तो आज हम बात करने वाले हैं कि पैसे कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे तीन ऑप्शन दिख रहा होगा, पे या ट्रांसफ़र, कलेक्ट, पेंडिंग अप्रूवल। यहाँ पे आपको पे में क्लिक करना है। पे में क्लिक करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे यूपीआईडी या अकाउंट से ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यहाँ पे ऑन ट्रांसफ़र और यहाँ पे कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट लिस्ट में जो भी dakpay upi को चला रहे हैं उनके पास आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे यूपीआईडी को डालकर पैसे ट्रांसफ़र करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अभी हम फ़िलहाल हम अपना यूपीआईडी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम पे टू में यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं।
पेस्ट करने के बाद यहाँ पे हम वेरीफाई कर लेते हैं कि ये यूपीआई आईडी सही है या नहीं। तो वेरीफाई करने के बाद आ, वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पेयर, यहाँ से आप आसानी से इस यूपीआई आईडी में पेमेंट भेज सकते हैं। How much में आपको जितना अमाउंट भेजना है, मान लीजिए सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार, जितना भी आपको भेजना है वो अमाउंट आपको यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद रिमार्क्स में आप कुछ भी डाल सकते हैं, सेंड मनी या पे, जो भी आपको डालना है वो आप डाल के नीचे यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर शो हो जाएगा। और यदि आपको इस अकाउंट में बैलेंस है या नहीं, यदि वो चेक करना है तो आप नीचे यहाँ पे देख पा रहे होंगे चेक बैलेंस। चेक बैलेंस में जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको एक, आप जो यूपीआई पिन सेलेक्ट किए थे वो पिन को आपको यहाँ पे डालना होगा। वो पिन जैसे डालेंगे तो आपका बैलेंस यहाँ पे दिख जाएगा। तो फिलहाल हम बैक हो जाते हैं। यहाँ पे ये सब एक बार आपको सही से देख लेना है, यूपीआई आईडी कितना भेजना है और रिमार्क्स में आप कुछ भी डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। लेकिन यहाँ पे क्या लिख रहा है, you can not transfer funds between the same bank account, कारण कि मेरा इसी बैंक अकाउंट का एक यूपीआई यूपीआई आईडी है, इसलिए नहीं जा रहा है। तो यहाँ पे आपको यूपीआई आईडी है किसी का भी मंगाना होगा, जिस जहाँ पर भी आपको पेमेंट भेजना है। तो अब हम सेंड टू अकाउंट में क्लिक करते हैं। यहाँ से आपको यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा सेंड टू अकाउंट में। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल देते हैं जिस अकाउंट में हमको पैसा डालना है, सपोज that, और यहाँ पे री एंटर अकाउंट नंबर में आपको फिर से डालना होगा। उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड आपको लिखना होगा। यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आपका आईएफएससी कोड से ट्रैक कर लिया बैंक ऑफ इंडिया टाटी झरिया, यहाँ पे आपका जो भी लोकेशन है वो लोकेशन यहाँ पे आ गया। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई में क्लिक करने के बाद यहाँ पे बेनिफिशियरी नेम भी ऑटोमेटिक आ गया है और यहाँ से हम इसको ऐड कर लेते हैं। ऐड कर लेने के बाद यहाँ पे आ गया है राजेश कुमार साहु और लास्ट का फोर डिजिट का नंबर यहाँ पे दिख रहा है। और यहाँ पे how much में आपको जितना पेमेंट भेजना, सपोज that हम अभी सौ रुपये में भेजते हैं और यहाँ पे रिमार्क्स में कुछ भी आप डाल सकते हैं। सेंड मनी में सेंड मनी हम लिख दिए। यहाँ पे हम इस पे फ्रॉम इस अकाउंट से जा रहा है जो मेरा dak pay UPI में रजिस्टर है। उसके बाद यहाँ पे यहाँ से हम कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद आपको एक कंफर्मेशन के लिए आपको पूरा एक बार चेक कर लेना है कि फ्रॉम यूपीआई आईडी इस यूपीआई आईडी से जा रहा है, फ्रॉम अकाउंट इस अकाउंट नंबर से जा रहा है, यहाँ पे to account three one one six last में, बेनिफिशरी नेम राजेश कुमार शाह और अमाउंट इतना है और रिमार्क्स में ये।
और ये सारा चीज़ आप पढ़ सकते हैं नीचे जो भी है, और यहाँ से हम कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करने के बाद आपको यूपीआईडी पिन डालना होगा। उसके बाद नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद your transaction has been completed successfully. उसके बाद हम यहाँ पे होम होम में आ जाते हैं और यहाँ पे एसएमएस भी आ चुका है। यहाँ से हम पेंडिंग और अप्रूवल एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, लेकिन जो पेमेंट अभी हम मैंने भेजा है वो पेमेंट उस बैंक अकाउंट में पहुँच चुका है जो बैंक अकाउंट मैंने एंटर किया था। और तीसरा ऑप्शन है यहाँ से आप कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट में जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पे टू में क्लिक करना होगा। पे टू में जैसे आप क्लिक किए तो यहाँ पे सारा सबका नंबर यहाँ पे दिख गया है। जो जो अभी dakpay UPI चला रहे हैं उन सबका यहाँ पे यूपीआई आईडी देख रहे हैं। यहाँ पे नंबर रहता है at the rate post bank. इस तरीके से आप किसी का भी सेलेक्ट करके आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा ऐप है, इसमें सेकेंडों में पैसा चले जा पैसा चला जाता है, इसलिए आप इस ऐप को रखें। यदि आप गूगल पे चलाते, फ़ोन पे चलाते, पेटीएम चलाते, जो भी चलाते हैं, इस ऐप को भी साथ में रखें। बहुत ही बेहतरीन ऐप है ये, indian post payment bank का अपना ऐप है ये। इसका सर्विस भी काफ़ी अच्छा है। मैंने रजिस्ट्रेशन करते समय अपना जब अकाउंट मैंने क्रिएट कर रहा था उस समय भी किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, तुरंत अकाउंट क्रिएट हो गया और पैसा भी आप देखें एक सेकंड में मेरा पैसा अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया। फ्रेंड्स, इस वीडियो से रिलेटेड आपको किसी भी तरह का जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।